जय हिंद साथियों, आज हम अपनी इस नई वीडियो में हमारा जो लेक्चर चल रहा था आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 की लिखित परीक्षा के संबंध में, और हम लोग मूल विधि की चर्चा कर रहे थे। तो आज हम अपने मूल विधि के इस नए वीडियो में भारतीय दंड विधान की कुछ अपनी आगे की धाराओं के संबंध में चर्चा करेंगे। जैसा कि अभी तक के हमने अपने वीडियो में देखा कि जो धाराएं हम लोग पढ़ रहे थे उसमें दुष्प्रेरण, दुष्प्रेरक, दुष्प्रेरण के लिए दंड, उसके अलावा आपराधिक षड्यंत्र, आपराधिक षड्यंत्र के लिए दंड, उसके अलावा राजद्रोह से संबंधित जो धाराएं थी उसको हमने देखा। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सार्वजनिक शांति के विरुद्ध अपराध। आज का जो हमारा विषय होगा वह होगा सार्वजनिक शांति के विरुद्ध अपराध। मतलब ऐसे कौन-कौन से कार्य हैं, ऐसे कौन-कौन से कृत्य हैं, ऐसे कौन-कौन से अपराध हैं जो सार्वजनिक शांति के विरुद्ध किए जाते हैं। अर्थात ऐसे कौन से कार्य या ऐसे कौन से अपराध जो सार्वजनिक शांति के खिलाफ होते हैं या जो सार्वजनिक शांति को भंग करने वाले होते हैं। साथियों, जैसा कि हम जानते हैं हमारा देश भारत बहुत बड़ा देश है और यहां अनेक धर्म, अनेक जाति, अनेक मजहब, अनेक संस्कृति, अनेक परंपरा को मानने वाले लोग हैं। अनेक संगठन हमारे यहाँ कार्य करते हैं, जैसे किसान संगठन है, मजदूर संगठन है या और बहुत सारे संगठन हैं जिनके बारे में आप जानते हैं। हर संगठन किसी न किसी उद्देश्य से बने हैं, किसी न किसी उद्देश्य को लेकर बने हैं।
इसी तरीके से हर परंपराएं अपनी, हर धर्म अपनी परंपराओं को पालन करने के लिए हैं। हर संस्कृतियां, हर मजहब, हर रहन सहन सब अपने अपने नियमों से चलते हैं, अपने अपने जो है जो उनकी सांस्कृतिक या धार्मिक मान्यताएं हैं उसके अनुसार, या जो भी संगठन है वो जिस उद्देश्य के लिए बने हैं वो अपने उद्देश्यों के लिए कार्य करते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि यदि जो भी संगठन या जो भी सिस्टम अपने जिस उद्देश्य के लिए बना है, यदि किसी भी कारणवश उनका वह उद्देश्य प्रभावित होता है, जैसे मान लीजिए हमारे यहां किसान संगठन है, मान लीजिए एक संगठन हमारे यहां है किसान संगठन, तो साथियों किसान संगठन किसान के वेलफेयर या किसान के कल्याण के बारे में सोचने, समझने एवं किसान के कल्याण में वृद्धि करने के लिए यह संगठन कार्य करता है। देश के अलग-अलग भागों में या देश के सभी भागों में किसान संगठन कार्य करता है। किसान संगठन का उद्देश्य है किसानों का उत्थान, किसानों की प्रगति, किसानों की उन्नति, किसानों के लाभ में वृद्धि के दृष्टिगत कार्य करना। यदि किसी कारणवश मान लीजिए कि किसी वर्ष वर्षा नहीं हुई, ये एक सिर्फ समझने की बात है, मैं किसान संगठन का उदाहरण लेकर आपको सार्वजनिक शांति के विरुद्ध जो अपराध होते हैं मैं उससे जोड़ने का प्रयास करूंगा। आप ध्यान से इसको सुनिएगा और सार्वजनिक शांति के विरुद्ध के अपराध को समझाने के लिए जो मैं भूमिकाएं यहां बना रहा हूं उसको ध्यान से आप देखिएगा कि जैसे किसी वर्ष में, किसी साल मान लीजिए वर्षा नहीं हुई, बरसात नहीं हुई, तो क्या हुआ, किसानों के फसलों को नुकसान हुआ। तो ऐसे में किसान संगठन सरकार से मुआवजे की मांग करने के लिए कहते हैं, मुआवजे की मांग करते हैं, या खेती की उपज के लिए जो उर्वरक खाद की जरूरत होती है, मान लीजिए उसके मूल्य में वृद्धि हो गई, किसान कैसे खरीदे, तो उसके लिए भी किसान संगठन सरकार, सरकार से पहले दरख्वास्त करता है कि इसके मूल्य में कमी हो, या बरसात नहीं हुई तो किसान संगठन सरकार से कहता है कि किसानों को मुआवजा दिया जाए, या कोई ऐसा कानून मान लीजिए पास हुआ है कोई ऐसा कानून मान लीजिए पास हुआ है किसान या खेती या और किसी से जो किसान से ही संबंधित है या खेती से संबंधित है, और किसान संगठन को लगता है कि यह जो कानून है वो कहीं ना कहीं किसानों के हितों को प्रभावित करने वाला है। किसान संगठन को लगता है कि यह जो कानून है ये किसानों के हितों को प्रभावित करने वाला है। तब ऐसी परिस्थिति में क्या होता है, किसान आंदोलन करते हैं, सड़क जाम करते हैं, या कहीं न कहीं जब किसान आंदोलन करते हैं, सड़क जाम करते हैं, तो पुलिस उन्हें रोकने का प्रयास करती है। और जब पुलिस उन्हें रोकने का प्रयास करती है तो जो आंदोलन अभी तक शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा था वो कभी-कभी हिंसक वारदातों में बदल जाता है, पत्थरबाजी होती है, आगजनी होती है, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जाता है, पुलिस पर पत्थरबाजी या पथराव होते हैं। ये इस तरीके की चीजें हम लोग अपने समाज में प्रायः देखते रहते हैं। ये तो बात रही किसान संगठन की। अब हम सारे संगठनों की बात करें कि सारे संगठन जिस भी उद्देश्य के लिए बने हैं, यदि किसी भी कारणवश संगठनों के उद्देश्य प्रभावित होते हैं, तब जो भी संगठन जिस भी उद्देश्य से बने हैं वो संगठन सड़क पर उतरते हैं अपनी मांगों को लेकर और आंदोलन करते हैं, नारेबाजी होती है, आगजनी करते हैं, चक्का जाम करते हैं, रोड जाम करते हैं। ऐसे में उनके इस कार्य से सार्वजनिक शांति जो है वो भंग होती है। क्या होता है? सार्वजनिक शांति भंग होती है। तो ऐसे कार्य जिससे सार्वजनिक शांति को नुकसान पहुंचता है या ऐसे कार्य जिससे लोक शांति या सार्वजनिक शांति में बाधा पहुंचती है, लोक शांति या सार्वजनिक शांति भंग होती है, तो वो सभी कार्य क्या होते हैं? सार्वजनिक शांति के विरुद्ध अपराध समझे जाते हैं। ये था सार्वजनिक शांति के विरुद्ध अपराध के विषय में। अब हम एक और चर्चा करते हैं कि सार्वजनिक शांति जब भंग होती है, कैसे भंग होती है? कोई संगठन अपनी मांगों को सरकार के समक्ष रखने के लिए या सरकार से अपनी मांगे जो है उसको मनवाने के लिए सड़क पर उतरता है और आंदोलन करता है, और यदि उनका आंदोलन विधि विरुद्ध हुआ, कानून के विरुद्ध हुआ, यदि वो आगजनी किए, पत्थरबाजी किए, सड़क जाम किए, तो क्या होता है? सार्वजनिक शांति भंग होती है। तो सार्वजनिक शांति को भंग करने वाले लोग कौन हैं? जो अपनी मांगों को मनवाने के लिए कानून के विरुद्ध किसी रास्ते का सहारा लेते हैं, वही लोग सार्वजनिक शांति को नुकसान पहुंचाते हैं। और जो जो समूह कहीं ना कहीं सार्वजनिक शांति को नुकसान पहुंचाता है, उसे ही हम विधि विरुद्ध समूह कहते हैं। इस शब्दावली को आप ध्यान देंगे, विधि विरुद्ध समूह या इसी को कहेंगे विधि विरुद्ध जनसमूह। ये बात हो गई विधि विरुद्ध समूह या विधि विरुद्ध जनसमूह की। ये बात हुई कि समाज के वे संगठन जो अपनी मांग मनवाने के लिए आंदोलन करते हैं और वो विधि विरुद्ध क्रियाकलाप जो है कर कर करके सरकार पर दबाव बनाते हैं, तो ऐसे समूह को हम विधि विरुद्ध समूह कहते हैं। या ऐसे वो समूह, इसको फिर से समझेंगे विधि विरुद्ध जनसमूह को, कि ऐसे वह सारे समूह जो ऐसे रास्ते अख्तियार करते हैं या ऐसे रास्ते अपनाते हैं सरकार से अपनी मांगे मनवाने के लिए जो कानून की नजर में कानून के खिलाफ है, तो वो सारे समूह जो इस तरीके की मांगे मनवाने के लिए कार्य करते हैं वो विधि विरुद्ध, विधि के खिलाफ या विधि विरुद्ध जनसमूह कहे जाते हैं। ये बात हुई विधि विरुद्ध जनसमूह या विधि विरुद्ध समूह के। अब हम बढ़ते हैं भारतीय दंड विधान की उस धारा पर जो कहीं ना कहीं विधि विरुद्ध जनसमूह को परिभाषित करती है। तो आइए हम शुरू करते हैं हमारी मूल विधि की, मूल विधि के सेक्शन के तहत भारतीय दंड विधान के अंतर्गत जो हमारा टॉपिक है सार्वजनिक शांति के विरुद्ध अपराध, उसमें अगली धारा पर, और ये धारा है धारा 141 IPC IPC धारा 141। और साथियों, यह भारतीय दंड विधान की जो धारा है 141, 141, 141, यह विधि विरुद्ध जनसमूह से संबंधित है। भारतीय दंड विधान की जो धारा 141 है, यह विधि विरुद्ध जनसमूह को परिभाषित करती है कि कानून की नजर में कौन सा समूह, कानून की दृष्टि में कौन सा समूह कब विधि विरुद्ध होगा। जैसे यदि कोई जनसमूह अपनी किसी मांग को मनवाने के लिए, कोई भी जनसमूह अपनी किसी भी मांग को मनवाने के लिए सड़क पर उतरता है और सड़क पर उतरने के साथ वह आंदोलन करते हुए बल का सहारा लेता है या हिंसा का सहारा लेता है या आगजनी करता है या तोड़फोड़, ऐसे में उनके द्वारा जो किया गया कार्य है वह अपराध तो है ही, लेकिन वह समूह जो इस तरीके के कृत्य में शामिल है उसे ही कहा जाता है विधि विरुद्ध जनसमूह। यदि कोई समूह, मान लीजिए कोई लोक सेवक द्वारा कोई कार्य किया जा रहा है या कोई लोक सेवक अपनी विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग किसी कानून के निष्पादन के लिए कर रहा है या कोई सशस्त्र सेना बल का कोई जवान है, केंद्रीय अर्धसैनिक बल का जवान है या सेना का है या पुलिस है, वह अपने विधिपूर्ण शक्तियों का जो प्रयोग है वह कानून की रक्षा करने के लिए करती है, मान लीजिए सेना करती है या पुलिस है या अर्धसैनिक बल के जवान है या कोई लोक सेवक है, और कोई समूह, कोई जनसमूह जो है उनको अपनी विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग करने से रोकती है और यह कानून की नजर में विधि के खिलाफ है, तो वह समूह जो किसी लोक सेवक, किसी अर्धसैनिक बल के जवान, सेना के जवान या पुलिस या न्यायाधीश, मजिस्ट्रेट को अपनी विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग करने से यदि रोकते हैं तो वह समूह भी कानून की नजर में विधि विरुद्ध जनसमूह कहा जाएगा। यह बातें भारतीय दंड विधान की धारा 141 में कही गई और ये हमारी बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है आगामी परीक्षा व्यवस्था के दृष्टिगत। आगामी जो हमारी लिखित परीक्षा होने वाली है उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की, उस परीक्षा के संबंध में उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 की लिखित परीक्षा के संबंध में यह जो धारा है वो बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है और इसे हम सभी को याद रखना है। ठीक है, तो इस धारा के बाद हम बढ़ते हैं अपनी अगली धारा की तरफ और वह हमारी अगली धारा है धारा 142। 141 के बाद जो अगली धारा है वह है 142। 142 साथियों, यह धारा विधि विरुद्ध जनसमूह का सदस्य होने से संबंधित। विधि विरुद्ध जनसमूह का सदस्य होने से संबंधित है धारा 142। अब समझते हैं कि विधि विरुद्ध जनसमूह का सदस्य होने का मतलब क्या है। साथियों, जब कोई कार्य विधि विरुद्ध किया जा रहा है किसी विधि विरुद्ध जनसमूह द्वारा, तो उस विरु उस विधि विरुद्ध जनसमूह में जितने भी सदस्य शामिल हैं उस विधि विरुद्ध जनसमूह में जितने भी सदस्य शामिल हैं वह कानून की दृष्टि में विधि विरुद्ध जनसमूह के सदस्य समझे जाएंगे। अर्थात यदि कोई समूह जिसे विधि विरुद्ध समूह घोषित किया गया है या यह समझा गया है कि यह समूह विधि विरुद्ध जनसमूह है, तो उस समूह के जो सदस्य हैं वो विधि विरुद्ध जनसमूह के सदस्य हैं और इन्हीं को धारा 142 में बतलाया गया है कि धारा 142 विधि विरुद्ध जनसमूह के सदस्य को बताती है और यह विधि विरुद्ध जनसमूह के जो सदस्य हैं उनसे संबंधित है कि उसमें कौन-कौन लोग शामिल हैं, कौन-कौन लोग विधि विरुद्ध जनसमूह में उपस्थित हैं, उनसे ये धारा संबंधित है। अब अगली धारा पर बढ़ते हैं और वो भी इसी से संबंधित है, वह है धारा 143। साथियों, भारतीय दंड विधान की जो धारा 143 है, भारतीय दंड विधान की जो धारा 143 है, यह विधि विरुद्ध जनसमूह का जनसमूह का सदस्य होने के लिए दंड से संबंधित है। सदस्य होने के लिए दंड। भारतीय दंड विधान की जो धारा 143 है, यह विधि विरुद्ध जनसमूह का जो सदस्य होगा उसके लिए दंड का प्रावधान करती है। अर्थात भारतीय दंड विधान की धारा 143 में विधि विरुद्ध जनसमूह का सदस्य होने के लिए दंड का प्रावधान किया गया है कि वह सदस्य जो विधि विरुद्ध जनसमूह में शामिल हैं उनके लिए जो दंड का प्रावधान है वह भारतीय दंड विधान की धारा 143 में किया गया है। यह भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है। यह पूरा पूरी जो धाराएं चल रही हैं 141, 142, 143 और जो अभी सार्वजनिक शांति के विरुद्ध अपराध से संबंधित जो धाराएं यहां पर डिस्कस होंगी वो सारी की सारी धाराएं आगामी परीक्षा के दृष्टिगत बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है और इसे एक एक धारा को हमें बहुत बारीकी से देखना है और समझना है। और हम अब चलते हैं अपनी अगली धारा की तरफ। धारा 143 विधि विरुद्ध जनसमूह का सदस्य होने के लिए दंड से संबंधित है और इसी धारा में विधि विरुद्ध जनसमूह का सदस्य होने के लिए दंड का प्रावधान भा-, भारतीय दंड विधान की धारा 143 में किया गया है। अब हम चलते हैं अपनी अगली धारा की तरफ और अगली धारा है धारा 144। अगली धारा है धारा 144। 143 के बाद जो हमारी अगली धारा है वह है धारा 144। और हम देखते हैं कि धारा 144 में क्या कहा गया है। आइए देखते हैं। धारा 144 ये कहती है घातक आयुध से सुसज्जित होकर होकर विधि विरुद्ध जनसमूह में शामिल होना, विधि विरुद्ध जनसमूह में शामिल होना। घातक, धारा 144 कहती है घातक आयुध से, आयुध आर्म्ड, घातक आयुध से सुसज्जित होकर विधि विरुद्ध जनसमूह में शामिल होना। जैसे मान लीजिए आप असलहा लेकर, बंदूक लेकर या पिस्टल लेकर, रिवॉल्वर लेकर किसी घातक आयुध से सुसज्जित होकर, मतलब कोई घातक हथियार लेकर, बंदूक, पिस्टल, रिवॉल्वर लेकर सुसज्जित होकर, मतलब लेकर घातक आयुध से सुसज्जित होकर विधि विरुद्ध जनसमूह में शामिल होना। यदि कोई समूह विधि विरुद्ध समूह घोषित किया गया है और उसमें कोई घातक आयुध से लैस होकर उसमें शामिल होता है, जिससे, जिस घातक आयुध से कोई मृत्यु कारित होने की संभावना हो, जिससे कोई मृत्यु कारित होने की संभावना हो, तो उसको घातक आयुध से सुसज्जित होकर विधि विरुद्ध जनसमूह में शामिल होना, यदि कोई घातक आयुध से सुसज्जित होकर विधि विरुद्ध जनसमूह में शामिल होता है जिससे कोई मृत्यु कारित होने की या कोई बहुत भयंकर क्षति होने की संभावना हो या मृत्यु कारित होने की संभावना हो, तो इस यह धारा 144 में वर्णित है और इसी में इसका दंड का प्रावधान किया गया है कि वह व्यक्ति जो घातक आयुध से सुसज्जित होकर विधि विरुद्ध जनसमूह में शामिल होगा उसे भारतीय दंड विधान की धारा 144 के तहत दंडित किया जाएगा। और वह व्यक्ति जो घातक आयुध से सुसज्जित होकर विधि विरुद्ध समूह में शामिल होगा उसे इसी धारा के तहत दंडित किया जाएगा। यह तो धारा हुई 144। अब इसी से संबंधित एक अगली धारा है और उसको भी हमें पढ़ना है। और अगली जो धारा है वह है 144 के बाद 145। अब साथियों हम चर्चा करते हैं 145 भारतीय दंड विधान की धारा की, IPC 145। साथियों भारतीय दंड विधान की जो धारा 145 है यह क्या कहती है, इसके संबंध में हम चर्चा करते हैं। विधि विरुद्ध समूह को बिखरने या हट जाने के आदेश होने के बाद भी, होने के बाद भी समूह में बने रहना। या विधि विरुद्ध समूह में बने रहना। भारतीय दंड विधान की जो 145 धारा है, यह कहती है कि यदि किसी विधि विरुद्ध जनसमूह को बिखर जाने का आदेश हो गया है प्रशासन की तरफ से, पुलिस की तरफ से या प्रशासन की तरफ से, राज्य के प्रशासन की तरफ से किसी विधि विरुद्ध जनसमूह को हट जाने का, बिखर जाने का, भाग जाने का आदेश हो गया है, उसके बावजूद भी वह जो विधि विरुद्ध जनसमूह है वह बिखरा नहीं, हटा नहीं वहां से, तो ऐसे कंडीशन में उनके ऊपर भारतीय दंड विधान की धारा 145 के उपबंध लागू होंगे। 145 में क्या बातें कही गई हैं? किसी विधि विरुद्ध जनसमूह को बिखरने का आदेश होने के बावजूद, किसी विधि विरुद्ध जनसमूह को बिखरने के आदेश होने के बावजूद उसमें बने रहना या जानबूझकर शामिल होना, उसमें बने रहना या उससे हटके भाग ना जाना। जैसे कहीं पे मान लीजिए कि कोई विधि विरुद्ध जनसमूह है और सरकार की तरफ से आदेश हो गया है कि आप लोग यहां से हट जाइए, नहीं तो आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी, इसके बावजूद भी वह विधि विरुद्ध जो जनसमूह था वो वहां से हटा नहीं, वही बना रहा। इसके साथ कुछ लोग और जो है उसमें आके जनसमूह में शामिल हो गए, ये जानते हुए भी कि इस समूह को बिखरने का आदेश हो गया है, तब भी वो उस समूह से हटके भागे नहीं। तो ऐसी परिस्थिति में जो हमारा समूह होगा, जो जिन्हें बिखरने का आदेश हो गया है फिर भी वो समूह में बने हैं, उनके ऊपर भारतीय दंड विधान की धारा 145 के उपबंध लागू होंगे। यह था भारतीय दंड विधान की धारा 145 के संबंध में। और अब एक अगली धारा है जो आगामी लिखित परीक्षा के लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है। इस धारा से संबंधित प्रश्न पिछली बार की दरोगा भर्ती की लिखित परीक्षा में आए थे, जिसमें मैं भी अभ्यर्थी के रूप में शामिल था, और उसका नाम है धारा 146। धारा 146, और यह है बलवा से संबंधित, यह है उपद्रव या बलवा से संबंधित। भारतीय दंड विधान की धारा 146 उपद्रव करने या बलवा करने से संबंधित। आइए अब देखते हैं कि ये बलवा या उपद्रव क्या है। साथियों, अभी तक जैसा कि हमने देखा कि समाज में तरह-तरह के संगठन अपनी तरह-तरह की मांगों के लिए सड़क पर उतरते हैं, रोड जाम करते हैं, सरकार से अपनी मांगों को मनवाने के लिए दबाव बनाते हैं। ऐसी परिस्थिति में जो बल या हिंसा का सहारा उनके द्वारा लिया जाता है या विधि विरुद्ध क्रियाकलाप जो भी विधि विरुद्ध जनसमूह करते हैं उनके द्वारा जो बल या हिंसा का सहारा लिया जाता है, उसे हम कानून की भाषा में बलवा कहते हैं। यह आपके लिए नया शब्द होगा, लेकिन यह अभी तक जो आप समझते होंगे, अभी तक जो आप समझते होंगे उसमें दो चीज आप समझते होंगे। मैं यहां जरा अंतर स्पष्ट करूंगा। एक होता है दंगा और एक होता है बलवा। एक होता है दंगा और एक होता है बलवा। इसमें जरा हम अंतर स्पष्ट करेंगे। दंगे को हम बलवा के बाद डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले जो चीज हम कहना चाह रहे हैं कि जैसे कोई विधि विरुद्ध जनसमूह है, वह अपने किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए बल या हिंसा का सहारा लेता है, तो उसको अभी तक हम बोलचाल की भाषा में दंगा समझते हैं, लेकिन वो दंगा नहीं है। कानून की भाषा में यदि कोई विधि विरुद्ध जनसमूह बल या हिंसा का सहारा लेता है अपनी किसी मांग की पूर्ति के लिए, अपनी कोई मांग मनवाने के लिए, तो कानून की नजर में उसे बलवा कहते हैं। और इसके लिए एक शर्त है कि बलवा में कम से कम पांच व्यक्ति का होना जरूरी है।
बलवा में कम से कम पांच व्यक्ति का होना जरूरी है, जबकि दंगा में कम से कम दो व्यक्ति और ज्यादा से ज्यादा चार व्यक्ति होते हैं। लेकिन बलवा में पांच अथवा उससे अधिक व्यक्ति शामिल होते हैं, तब उसको कहा जाएगा कि ये लोग बलवा कर रहे हैं। इसी से संबंधित एक और बात मैं आपको बता दूं, जो हालांकि अभी इस टॉपिक से संबंधित नहीं है, लेकिन जो बारीकियां हैं उसको आप समझ लेंगे। चोरी और डकैती के संबंध में इसको आप कहीं नोट कर लेंगे कि चोरी में एक से चार लोग शामिल होते हैं। जब चोरी होती है तो चोरी के लिए यदि उस चोरी में जो शामिल लोग हैं वो एक से चार हैं, माफ कीजिएगा, लूट और डकैती में, लूट और डकैती में जो लूट में शामिल व्यक्ति हैं वो एक से चार होते हैं। यदि लूट में शामिल लोगों की संख्या कम से कम एक या अधिक से अधिक चार है तो वह लूट कही जाती है। और जैसे ही उनकी संख्या पांच या उससे बढ़ी तो उसे डकैती कहा जाता है। अर्थात डकैती में लोगों की संख्या पांच या ग्रेटर देन पांच होती है, ग्रेटर आर इक्वल टू पांच, मतलब या पांच या उससे अधिक जब लोगों की संख्या होती है तब वह डकैती होती है। और यदि उनकी संख्या एक से चार है लोगों की तो उसको लूट कहा जाता है। ये हमारे मौजूदा टॉपिक से अलग था, लेकिन इसी से संबंधित था लोगों की संख्या से, इसलिए इसको यहां पर डिस्कस कर दिया गया। इसको आप अपने दिमाग में बैठा लेंगे। अब अपने विषय पर आते हैं, दंगा और बलवा पर। साथियों, दंगा जो है, जब कम से कम दो व्यक्ति या अधिक से अधिक चार व्यक्ति शामिल रहते हैं तब उसे दंगा कहते हैं। लेकिन और दंगा के लिए एक और विषय जरूरी है, सार्वजनिक स्थान पर कम से कम दो व्यक्ति या अधिक से अधिक चार व्यक्ति जब किसी सार्वजनिक स्थान पर जो है।
बल या हिंसा का सहारा लेते हुए एक दूसरे पर अपनी मांग को पूरित करने का प्रयास करते हैं, तब उसे हम दंगा कहते हैं। उसमें कम से कम दो और अधिक से अधिक चार व्यक्ति का होना जरूरी है। लेकिन बात आती है बलवा की, कि बलवा है क्या। बलवा में कम से कम पांच और अधिक से अधिक कितने भी, मतलब जो बलवा में लोगों की संख्या है कम से कम पांच, अधिक से अधिक अधिक से अधिक चाहे जितने या कितने भी, कितने भी मतलब चाहे जितने, लेकिन कम से कम पांच होने चाहिए बलवा में। अब हम समझते हैं कि बलवा या उपद्रव है क्या। बलवा या उपद्रव है क्या? साथियों, हम समझते हैं कि बलवा में कम से कम, जैसा कि अभी हमने यहां पर चर्चा की कि बलवा में कम से कम पांच या अधिक से अधिक कितने भी व्यक्ति हो सकते हैं। तो बलवा को समझने के लिए समझना होगा कि पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का वह समूह जो अपनी किसी भी मांग को मनवाने के लिए बल या हिंसा का सहारा लेते हैं। आइए चर्चा करते हैं बोर्ड पर। पांच या पांच से, इसको साथियों ध्यान में रखना होगा इस शब्द को, पांच या पांच से अधिक मतलब कम से कम पांच, तो पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का समूह जो अपनी मांगों को मनवाने के लिए, जो अपनी मांगों को मनवाने के लिए बल या हिंसा का सहारा लेते हैं। अर्थात पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का वह समूह जो अपनी मांगों को मनवाने के लिए बल या हिंसा का सहारा लेते हैं, तो ऐसे समूहों द्वारा किया गया जो कृत्य है उसे ही हम उपद्रव करना कहते हैं या बलवा कर, करना कहते हैं। अर्थात बलवा क्या है या उपद्रव क्या है? पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का वह समूह जो अपनी किसी भी मांग को मनवाने के लिए बल या हिंसा का सहारा लेते हैं, उन्हें उस उनके उन समूह द्वारा किए जाने वाले उस कृत्य को उपद्रव करना कहते हैं या बलवा करना कहते हैं। तो अब यदि परीक्षा में प्रश्न आए कि बलवा के लिए कितने व्यक्ति आवश्यक हैं, तो आप बहुत ही आसानी से इसका प्रश्न का जवाब दे देंगे कि कम से कम पांच व्यक्ति और अधिक से अधिक चाहे जितने, और पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों द्वारा के समूह द्वारा, पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों के जनसमूह द्वारा अपनी बात को मनवाने के लिए जो बल या हिंसा का सहारा लिया जाता है उसे ही हम बलवा कहते हैं। यह आगामी लिखित परीक्षा उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती लिखित परीक्षा के लिहाज से यह बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है और इसको हम सभी को याद रखना है, उपद्रव या बलवा को। अब आइए हम अपनी अगली धारा की तरफ बढ़ते हैं और उस धारा का नाम है धारा एक सौ सैंतालीस। धारा एक सौ सैंतालीस। जब कोई अपराध होता है साथियों, या जिस धारा में किसी अपराध को परिभाषित किया जाता है, तो उस धारा से संबंधित दंड का भी प्रावधान किया जाता है। धारा 146 में हमने उपद्रव करना या बलवा करना, इस बात को हमने समझा है कि उपद्रव क्या है या बलवा क्या है। उपद्रव या बलवा किसे कहते हैं या कब समझा जाएगा कि वह समूह या वह जनसमूह उपद्रव अथवा बलवा कर रहा है। यह बातें यह बातें 146 धारा के अंतर्गत हमने देखी हैं। और अब आते हैं धारा 147 में, और धारा 147 यह बलवा करने के लिए दंड से संबंधित है। अर्थात पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का वह समूह जो अपनी मांगों को मनवाने के लिए बल या हिंसा का सहारा लेता है तो वह बलवा करता है, और ऐसे पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों के समूह को जो बलवा करते हैं उन्हें भारतीय दंड विधान की धारा 147 के अंतर्गत बलवा करने के लिए दंड दिया जाएगा। अर्थात पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का वह समूह जो बलवा करते हैं उन्हें धारा 147 के तहत दंड दिया जाएगा, और बलवा करने का जो दंड है वह भारतीय दंड विधान की धारा 147 में है, और बलवा करने वालों को दंड इसी धारा के तहत दिया जाता है। इसे समझना होगा, एक बार अपने दिमाग में बैठा लें कि भारतीय दंड विधान की धारा 146 में बलवा या उपद्रव को परिभाषित किया गया है कि बलवा है क्या या उपद्रव है क्या। और भारतीय दंड विधान की धारा 147 में बलवा करने के लिए दंड का प्रावधान किया गया है। अब हम बात करते हैं कि यदि आगामी लिखित परीक्षा में आपके सामने प्रश्न आता है, प्रश्न सुनिएगा कि प्रश्न आता है कि भारतीय दंड विधान की किस धारा में बलवा को परिभाषित किया गया है, और आपके सामने विकल्प के रूप में एक, दो, तीन, चार, ये चार विकल्प आते हैं, जिसमें धारा 145, 146, 147 और एक सौ अड़तालीस। ये चार धाराएं आपके सामने विकल्प के रूप में आती हैं। समय और प्रश्न रहता है कि भारतीय दंड विधान की किस धारा में बलवा को परिभाषित किया गया है, तो आप इस प्रश्न का उत्तर बहुत ही आसानी से दे देंगे और आप जानते हैं कि इस प्रश्न का उत्तर होगा 146। अगर यही प्रश्न ऐसे आए कि भारतीय दंड विधान की किस धारा में बलवा के लिए दंड का प्रावधान किया गया है और आपके सामने विकल्प हो 145, 146, 147 और 148, तो आप जानते हैं बलवा के लिए दंड का प्रावधान 147 में किया गया है और इसका जवाब होगा 147। इस तरीके से प्रश्न परीक्षा में आएंगे और अभी तक आते रहे हैं। बलवा से संबंधित प्रश्न पिछली बार कि उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की जब सीधी भर्ती हुई थी तब लिखित परीक्षा में आया था, जिसमें अभ्यर्थी के रूप में मैं भी उस एग्जाम में अपीयर हुआ था 2017, दिसंबर 2017 में। अब अगली धारा आती है धारा 148। साथियों, धारा 148 में क्या प्रावधान किए गए हैं इसकी हम जरा चर्चा कर लेते हैं। आइए, घातक हथियार आयुध से सुसज्जित होकर बलवा करना। भारतीय दंड विधान की 148 धारा कहती है घातक हथियार या आयुध से सुसज्जित होकर बलवा करना। यहां भी वैसी ही परिस्थिति है, वैसी ही कंडीशन है कि घातक हथियार या आयुध जिससे मृत्युकारित होने की संभावना हो या मृत्युकारित हो, मृत्युकारित होने की संभावना हो या मृत्युकारित हो, शब्दों पर आप ध्यान देंगे तो घातक हथियार या घातक आयुध से सुसज्जित होकर बलवा करने का जो दंड है वो 148 में किया गया है कि ऐसा पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का वह जनसमूह जो घातक आयुध या घातक हथियार से सुसज्जित होकर बलवा करता है उसे भारतीय दंड विधान की धारा 148 के तहत दंडित किया जाएगा। यह भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है और इसे भी हमें याद रखना है। घातक हथियार या आयुध से सुसज्जित होकर बलवा करने का जो दंड है वह भारतीय दंड विधान की धारा 148 में इससे संबंधित दंड का प्रावधान किया गया। अब आते हैं अगली धारा पर, और यह धारा भी बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है और यहां से भी प्रश्न आते रहे हैं और आते रहेंगे। यहां से प्रश्न हमेशा आते रहे हैं और आते रहेंगे। यह धारा एक सौ उनचास में क्या प्रावधान किए गए हैं और एक सौ उनचास में क्या बातें कही गई हैं, आइए हम यहां पर डिस्कस करते हैं। विधि विरुद्ध जनसमूह या पांच या उससे अधिक व्यक्तियों का वह विधि विरुद्ध जनसमूह पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का वह विधि विरुद्ध जनसमूह जो सामान्य आशय को अग्रसर करने के लिए बलवा करते हैं, बलवा करते हैं। इस धारा को बहुत ही ध्यान से आप दिमाग में अपने बैठाएंगे, क्योंकि आगामी यह लिखित परीक्षा के लिहाज से अत्यंत महत्वपूर्ण धारा है। धारा एक सौ उनचास कि पांच या उससे अधिक व्यक्तियों का वह विधि विरुद्ध जनसमूह जो एक ही समान लक्ष्य को, क्या? समान लक्ष्य को, समान लक्ष्य को अग्रसर करने या अभियोजित करने के लिए बलवा करते हैं या कार्य करते हैं, तो ऐसा समझा जाएगा। जैसे मान लीजिए कि 10 सदस्य हैं किसी जनसमूह में बलवा करते हुए, और उसमें से किसी भी एक सदस्य द्वारा बलवा कारित करते समय कोई आपराधिक घटना होती है, तो ऐसा समझा जाएगा कि उस समूह का हर सदस्य उसी लक्ष्य को अभियोजित करने के लिए वहां उपस्थित था और उस समूह के हर सदस्य द्वारा समझा जाएगा कि वह कार्य किया गया। जैसे 10 सदस्य हैं, उसमें से किसी एक सदस्य द्वारा आगजनी की गई, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाया गया किसी एक सदस्य द्वारा, तो ऐसा समझा जाएगा कि बाकी सदस्यों का उद्देश्य वही था, उसी लक्ष्य को अभियोजित करने के लिए, और यह माना जाएगा कि वह आगजनी की घटना सिर्फ उसी व्यक्ति ने नहीं बल्कि उस समूह में उपस्थित हर व्यक्ति ने की है। और यही है भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ उनचास। इसको फिर से देखेंगे कि पांच या उससे अधिक व्यक्तियों का वह विधि विरुद्ध जनसमूह जो समान लक्ष्य को अग्रसर करने या समान लक्ष्य को अभियोजित करने के लिए कार्य करते हैं, तो ऐसा समझा जाएगा कि उस समूह के हर सदस्यों द्वारा वह कार्य किया गया है, भले ही वह कार्य एक ही सदस्य द्वारा किया गया हो, लेकिन ऐसा माना जाएगा कानून की नजर में कि वह कार्य समूह में उपस्थित हर सदस्य द्वारा किया गया है, क्योंकि वह समान लक्ष्य को अभियोजित करने के लिए किया गया कार्य था। तो प्रत्येक व्यक्ति जो है धारा एक सौ उनचास के तहत दोषी होगा। और इसको फिर से जल्दी जल्दी अपने दिमाग में बैठा लीजिए धारा एक सौ उनचास को कि पांच या उससे अधिक व्यक्तियों का वह विधि विरुद्ध जनसमूह जो समान लक्ष्य को अभियोजित करने के लिए या समान लक्ष्य को अग्रसर करने के लिए बलवा करते हैं, तो ऐसा समझा जाएगा कि उसमें प्रत्येक व्यक्ति बलवा कारित करने का दोषी है और सभी व्यक्तियों पर भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ उनचास के उपबंध लागू होंगे और सभी इसी धारा के तहत दोषी ठहराए जाएंगे, भारतीय दंड विधान की धारा एक सौ उनचास के तहत। यह था साथियों सार्वजनिक शांति के विरुद्ध अपराध, सार्वजनिक शांति के विरुद्ध अपराध। इसमें हमने देखा विधि विरुद्ध जो जनसमूह है उसके बारे में, विधि विरुद्ध समूह का सदस्य होने के संबंध में, बलवा करने के संबंध में, घातक हथियार से सुसज्जित होकर बलवा करने के संबंध में। ये सारे जो अपराध हैं इसमें से जितनी भी धाराएं हैं 141 से लेकर एक सौ उनचास तक, 141 से लेकर एक सौ उनचास तक जितनी भी धाराएं हैं, इन धाराओं को हमें बहुत ही ध्यान से पढ़ना है, इनकी बारीकियों को समझना है, क्योंकि यह सारी धाराएं जो सार्वजनिक शांति के विरुद्ध अपराध हैं, यहां से उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 की लिखित परीक्षा में प्रश्न जरूर आएंगे। अभी तक हमेशा आते रहे हैं और इस बार भी जरूर आएंगे। इस एक एक धाराओं को और इस एक एक धाराओं की बारीकियों को हमें पढ़ना है। यदि इस वीडियो में आपको कोई बात ना समझ में आई हो तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप अपनी बातें जरूर कहें, मैं उसका जवाब आपको दूंगा। आपके डाउट्स जो भी होंगे इन धाराओं के संबंध में उसे आप हमें बताएंगे 141 से एक सौ उनचास के बीच में, और उसका जवाब मैं आपको दूंगा। तो, तो साथियों, आप इसी तरीके से अपनी तैयारी करते रहें और अपनी लिखित परीक्षा से में मूल विधि से संबंधित जो धारा है उनका अध्ययन करते रहें और अपने माइंड में उसको फिट करते रहें। यदि कोई भी धाराओं के संबंध में आपके संबंध में आपके दिमाग में कोई विचार हो या कोई डाउट्स हो तो वीडियो के नीचे जो कमेंट सेक्शन है उसमें आप हमें बता सकते हैं, जिसका जवाब मैं आपको दूंगा। तो साथियों, आप अपनी तैयारी को जारी रखें और जो है एक एक धाराओं को इसी तरीके से पढ़ते रहें। हम मिलते हैं अपने भारतीय दंड विधान की अगली वीडियो में। तब तक आप साथियों नमस्कार, जय हिंद।